नमस्कार दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि अगर आपके दांतों में दर्द है, मसूड़ों में दर्द है या फिर मसूड़ों में सूजन है तो आप घर पर इसे ठीक करने के लिए क्या home remedy अपना सकते हैं। वैसे तो दांतों में दर्द होना एक आम समस्या है, लेकिन ये बहुत ही असहनीय होता है। दांत दर्द की वजह से कई बार चेहरे पर सूजन भी आ जाती है। आयुर्वेद के अनुसार दांत दर्द वात दोष के कारण होता है। दोस्तों दांत दर्द में तुरंत पेन किलर लेने की बजाय आप क्या करें, एक बार आयुर्वेदिक नुस्खे अपनाकर देख लें। अगर उससे आपको फायदा होता है तो आप उसे अपना सकते हैं या फिर आप बाद में डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं नुस्खा। काफ़ी आसान नुस्खा है। आपको क्या करना है, तीन से चार अमरूद के पत्ते लेने हैं। हमारे घरों के आसपास अमरूद के पेड़ आसानी से मिल जाते हैं। तो आपको क्या करना है, दो से तीन पत्ते लेने हैं। उन पत्तों को अच्छा सा धो लें। अब आपको एक गिलास के लगभग पानी लेना है और ये अमरूद के पत्ते उस पानी में डालकर अच्छे से उबालने हैं। आपको तब तक उबालना है जब तक कि ये पत्ते जो है हल्के भूरे न हो जाए। जब ये भूरे हो जाए तो पानी को उतार कर फिर ठंडा कर लें और ठंडा होने के बाद छान कर जब ये गुनगुना रह जाए तो इसमें नमक मिलाकर आपको कुल्ला करना है। अगर दो चार दिन ये प्रयोग आप करते हैं तो इससे दांतों में दर्द और मसूड़े ठीक हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों ध्यान दें, अगर तीन चार दिन करने के बाद भी आपको फ़ायदा नहीं होता है तो आप ये उपाय छोड़ दें और डॉक्टर से सलाह जरूर ले लें। तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों।